दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्परेशन टीमर्सी ने लॉक्डाउन के बाद बदले हालात में मेट्रो चलाने की तैयारी पूरी कर ली है अब सिर्फ केंद्र और राज्य सरकार की आदेश का इंतजार है जंक्रमन से यातों की सुरक्षा के लिए मेट्रो कई तरह के बदलाव करेगी इसके दहरत यात्रा के लिए टोकन की जगा अब स्मार्ट कार्ड का ही इस्तिमाल होगा मेट्रो रिल कॉर्परेशन डिया मार्स्ती के मुताबिक स्टेशन के एंट्री पॉइंट पर आरोके सितू एप भी दिखाना अनिवार होगा यही नहीं सुरक्षा के लिहाज से तमाम आपचारिकताएं पूरी होने तक यात्रों को इंतिजार करना होगा स्मार्ट कार्ड और आरोके सितू एप और थर्मल स्क्रीनिंग के अलावा सोशल डिस्टैंसिंग के मते नजर भी यात्रा के लिए अधिक वक्त देना होगा मेट्रो के संचालन की तयारी के तहट सबी 274 मेट्रो स्रेशनों के अलावा काव का काम जारी है देमर्सी इसके लिए गार्ड लाइन तयार कर रहा है जिसमें मेट्रो के अंदर प्रवे से लेकर बैठने तक की पूरी विवस्ता पर नियम बनाए जाएंगे लगडाउन से पहले मेट्रो के करीब 70 फीजदी यातरी सफर के दोरान मेट्रो काड का इस्तमाल कर रहे थे वहीं करीब 30-20 यात्री टोकन खरीद कर यात्रा करते थे। दिली मेटोरेल कॉर्परेशन के मुताबिक स्मार्ट कार्ट सहीद संक्रमन से बचाव के लिए जरूरी सबी पहलू पर तयारी लगबर पूरी कर ली गई है। सुरक्षा के तैमानों को पूरी तरह पालन किया जाएगा। यहीं नहीं दूसरे प्रदेशों की यात्री जो नियमित सफर नहीं करते हैं उन्हें भी कार्ट लेना होगा। ऐसी और भी कई कई कबरें सबसे पहले पाने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। इंडिया ट्रेंडिंग न्यूस के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लीटेस्ट और इंट्रेस्टिंग खबरों के लिए।